Hey everybody, good evening, good afternoon, good morning. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel for unlimited learning. हम डिस्कस कर रहे थे COA 2.0 और जिसमें अभी तक हमने डिस्कस कर लिया है आर्किटेक्चर पार्ट का इंस्ट्रक्शन और एड्रेसिंग मोड कंप्लीटली, उसके एग्जाम्पल्स भी हमने देख लिए हैं। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं सीपीयू डिजाइन, क्या होता है सीपीयू, कैसे काम करता है, ये सब हम आज देखेंगे। और छोटी-छोटी जो चीजें हैं सीपीयू से रिलेटेड, टर्म्स जो हैं सीपीयू से रिलेटेड, वो आज हम देखने वाले हैं। तो basics of CPU आज हम स्टार्ट करेंगे। नया चैप्टर है, इंटरेस्टिंग है, इजी है, छोटा है, बड़ी जल्दी से खत्म भी हो जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं session. Before we start the session, let me introduce myself first. My name is Vishwadeep and I am working as a channel leader on this channel. I have attempted GATE exam multiple times ताकि आप लोगों को जो सिखाने का पार्ट है वो मैं खुद भी सीख पाऊं कि एग्जाम में आप कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, किस तरीके का प्रेशर हैंडल करेंगे, कैसे टाइम मैनेज करेंगे एंड ऑल। और मुझे रैंक आई है ऑल इंडिया 1919, 440, 682 और भी बहुत सारी रैंक है। I have gone for my masters to IISc, then another masters BITS Pilani, the experience of 14 plus years in teaching to only engineers. ये जितनी भी क्रेडेंशियल्स या जितना भी प्रोफाइल का यहाँ पे डेटा लिखा हुआ है, ये सब डेटा सिर्फ और सिर्फ एक चीज के, एक गोल के लिए है और वो है आपका अच्छा करियर। उसके लिए मैं और मेरी पूरी टीम निरंतर लगातार प्रयास कर रहे हैं ताकि आपको अच्छा कंटेंट मिल पाए। थ्रू दिस चैनल मिल रहा है फॉर श्योर। आप एक बार एक्सप्लोर करिए प्लेलिस्ट सेक्शन को, आपको बहुत सारे lectures मिलेंगे। साथ ही साथ आप लोगों को और भी कंटेंट मिलेगा अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस पे। यहां आपको इंटरैक्टिव वे में लर्निंग होगी और ज्यादा अच्छी लर्निंग होगी और ज्यादा इनोवेटिव और इंटरैक्टिव लर्निंग होगी। कैसे आपको एक्सेस करना है ये lectures को? फ्री में मिलेंगे, पहली बात। कुछ lectures डेफिनेटली फ्री में मिलेंगे। कैसे आप ये फ्री lectures को एक्सेस कर सकते हो? Unacademy डॉट कॉम पे जाओ या अनअकैडमी लर्नर ऐप डाउनलोड करो और अपना अकाउंट बनाओ GATE ESE कैटेगरी में। जैसे ही आप अपना अकाउंट बनाओगे आपको मिलेगा मेरा प्रोफाइल, सर्च कर लेना, प्रोफाइल को फॉलो कर लो और मेरी प्रोफाइल के अंडर में मिलेंगे आपको स्पेशल क्लासेस। ये स्पेशल क्लासेस एब्सोल्युटली फ्री है, एकदम फ्री क्लासेस हैं आपकी। और साथ ही साथ आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा ढेर सारी हंड्रेड्स ऑफ क्लासेस जिससे आप बहुत कुछ सीख पाओगे। ये स्पेशल क्लासेस आप अनलॉक कर सकते हो using this code if you are the first time learner. एक स्पेशल स्पेशल क्लास मैं रखने वाला हूं कल 8:15 पीएम पे, और ये स्पेशल क्लास इसलिए स्पेशल है क्योंकि इसमें मैं आपको 2 मार्क्स लाने की गारंटीड ट्रिक बता दूंगा। 2 मार्क्स रिकर्शन से कैसे आएंगे? रिकर्शन एक प्रोग्रामिंग का ऐसा मेथड है जो बहुत टफ लगता है इनिशियली, बट बहुत आसान है अगर आप उसकी बैकग्राउंड वर्किंग समझेंगे। तो याद रखिए 8:15 tomorrow in the evening I am having this session for you guys, so that आप लोग सीख पाए कि कैसे आपको रिकर्शन के क्वेश्चन सॉल्व करना है।
अब बात करते हैं कि ये इंटरैक्टिव लर्निंग से मजा क्या आएगा। आपको एक तो इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस मिलेंगी, वहां पे डाउट सॉल्व करके, और डाउट अगर आपने सेंड किया है तो उसका नोटिफिकेशन भेजने की स्पेशल, स्पेशल क्या होती है, एक पर्टिकुलर फैसिलिटी दे रखी है अनअकैडमी की क्लासेस पे, पोल की फैसिलिटी होती है, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा ताकि आप क्लासेस मिस ना करें। लेक्चर नोट्स मिलेंगे, कभी भी कहीं भी आप लेक्चर्स को सुन सकते हैं डाउनलोड करके। ये सब फीचर्स आपको अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस पे मिलेंगे। बट क्या ये फीचर से आपकी रैंक अच्छी आने की प्रोबेबिलिटी अच्छी आएगी? प्रोबेबिलिटी तभी अच्छी हो सकती है जब आपकी लर्निंग इस लेवल की हो कि आपसे कोई भी क्वेश्चन कम टाइम में बन जाए। अगर आप लोग कलेक्टिवली 65 क्वेश्चन सॉल्व करने जाएं तो with in two, two and half hour आप maximum number of question solve कर पाए। इतनी लेवल की practice, learning, understanding and memory, overall सब कुछ आपके यहां आपके पर्टिकुलर मस्तिष्क में, दिमाग में होना चाहिए। ये लर्निंग उतनी आसान नहीं होती है जितनी लगती है, और उसके लिए चाहिए आपको एक बहुत अच्छा, अच्छा स्ट्रक्चर्ड और ऑर्गेनाइज्ड शेड्यूल जिसमें आप लोगों की लर्निंग एक बेस्ट क्वालिटी की हो। हम प्रोवाइड कर सकते हैं आपको अनअकैडमी प्लस पे, जहां आपको मिलेंगी लाइव क्लासेस, इंटरैक्टिव होंगी, साथ ही साथ आपको मिलेगा डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम जिससे पता चलेगा कि अच्छा इससे सीखा है तो क्वेश्चन कैसे बनता है, उसकी प्रैक्टिस इमीडिएटली मिलेगी। फिर वीकली टेस्ट जो कि आपको ये बताएंगे कि जो नॉलेज हमने लिया है उससे गेट में टफ सिचुएशन में, प्रेशर सिचुएशन में कैसे हम क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। फिर आपको मिलेंगे crash courses, doubt solving, Hindi English batches, rank improvement batches और गाइडेंस ऑफ एजुकेटर जो आपको बताएंगे कब क्या कैसे करना है ताकि टाइम वेस्ट कम, एफिशिएंसी ज्यादा, लर्निंग ज्यादा तो रैंक भी अच्छी। ये प्लस का सब्सक्रिप्शन आप परचेस कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट ड्यूरेशंस में। यूजिंग दिस कोड आपको मिल जाएगा 10% का डिस्काउंट और साथ ही साथ मिलेगा आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस। एक और इंपॉर्टेंट चीज वो ये कि ये जो सब्सक्रिप्शन प्राइसेस हैं बहुत रिसेंटली बढ़ने वाले हैं, तो अगर आप लोगों को सब्सक्रिप्शन चाहिए तो जल्दी से जल्दी ले लो ताकि फिर आप लोगों को एक्स्ट्रा पेमेंट ना करनी पड़े। एंड एक और सब्सक्रिप्शन है जो उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें ज्यादा पर्सनलाइज्ड और कस्टमाइज्ड प्रिपरेशन मिले, तो ये आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है जिसमें प्लस के सारे बेनिफिट्स मिलेंगे और एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन का। कैसे? एक पर्सनल कोच आपको दिए जाएंगे जो वन ऑन वन गाइडेंस आपको देंगे, one on one mentorship kind of. Then आपको मिलेगा कस्टमाइज्ड स्टडी प्लान, आपका परफॉर्मेंस ट्रैक किया जाएगा। साथ ही साथ आपको मिलेंगे एक डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग इंस्ट्रक्टर जो कि आपको हर बार आपके क्वेश्चंस का डाउट सॉल्व करने के लिए हमेशा तुरंत रेडी होंगे। फिर आपको मिलेगा personalised test analysis, extra booster session और extra practice sets and notes in iconic subscription. ये आइकॉनिक Subscription आपको मिल सकता है 12, 18 एंड 24 मंथ्स के लिए ही। यूजिंग द कोड VDEEP10 आप 10% डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस पा सकते हैं। देख सकते हैं आप अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे आपको अनलिमिटेड डाउट पूछने की पॉसिबिलिटी, प्रोबेबिलिटी है। और एक और फीचर है आइकॉनिक Subscription में वन ऑन वन गाइडेंस का। बैचेस भी स्टार्ट हुई है नई नई, तो जल्दी से Subscription लेके और जल्दी से आप अपनी प्रिपरेशन को टॉप क्लास बना दो। अच्छा, एक और चीज बिफोर वी स्टार्ट, आप सब लोगों ने एड्रेसिंग मोड तक का रिवीजन कर लिया है क्या? अगर कर लिया है तो एड्रेसिंग मोड पे मैं कल रखने वाला हूं आपकी एक प्रैक्टिस सेशन। जी हां दोस्तों, आप लोगों को चाहिए क्वेश्चन। मैंने कहा था कि हर वेंसडे एक प्रैक्टिस सेशन कम से कम तो लेके आऊंगा ही आऊंगा। तो इस वेंसडे कल भी मैं एक प्रैक्टिस सेशन रखने वाला हूं अनअकैडमी की स्पेशल क्लास पे। मेरी प्रोफाइल में जाके आप लोगों का ये प्रैक्टिस सेशन आप लाइव देख सकते हैं। तो कल फॉर श्योर आपको मिलेगा एक practice session for addressing mode और वो मिलेगा आपको 2:45 पीएम इन द नून। तो जल्दी से अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस पे मिल जाना कल, ताकि आपको क्वेश्चन मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। एक क्वेश्चन आया है बड़ा इंटरेस्टिंग, coa और ऑपरेटिंग सिस्टम का मिक्स्ड क्वेश्चन है, मैं डेफिनेटली लूंगा। Can you tell me what is the difference between trap and interrupt? Interrupt जो है वो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर दोनों हो सकता है डियर। वो हार्डवेयर इंटरप्ट भी हो सकता है जो सीपीयू को अलग डिवाइसेस से आता है, आईओ से या किसी दूसरे आईओ डिवाइस से या फिर किसी पेरिफेरल डिवाइस से। इंटरप्ट इंटरनल भी हो सकता है कि कोई प्रोसेस एग्जीक्यूट करती है तब उसके एग्जीक्यूशन के टाइम पे इंस्ट्रक्शन को कुछ प्रॉब्लम है तो इंटरप्ट जनरेट होता है। जो इंटरप्ट ओएस के लिए सर्विस के लिए जाता है उसे हम ट्रैप बोलते हैं। एक सॉफ्टवेयर टाइप का ही इंटरप्ट होता है जिसे हम ट्रैप बोलते हैं। तो trap is kind of a software interrupt which is going towards OS for the service. चलिए स्टार्ट करते हैं सीपीयू। सबसे पहले अगर आपसे कोई पूछे कि सीपीयू क्या होता है तो सिर्फ और सिर्फ फुल फॉर्म नहीं बताने का, बच्चों वाली चीजें नहीं करनी है। हम अब हो गए हैं इंजीनियर बनने वाले हैं, तो डेफिनेटली आप लोगों को कुछ ऐसा आंसर करना है जो थोड़ा अप्रोप्रिएट हो। याद रखिएगा सीपीयू की डेफिनेशन पूछा जाए, ठीक है। तो सीपीयू की डेफिनेशन क्या है? It is the brain of computer containing all the circuitry and needed to process input, store data and output the result. एक ऐसी सर्किटरी जो प्रोसेस करती है कंटेंट को, कंटे कंट्रोल करती है पूरे कंप्यूटर सिस्टम को। ये ब्रेन है, ये हार्ट है, ये सब कुछ है सीपीयू एक कंप्यूटर सिस्टम के अंदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं सीपीयू का साइकिल।
अगर आप लोग कभी भी सीपीयू परचेस करने के लिए जाते हैं तो उस सीपीयू की स्पीड लिखी होती है उस सीपीयू पे। कभी भी प्रोसेसर लेने गए या कभी आप लोग बाय चांस, अ, लैपटॉप लेने जाते हो तो पूछते हो ना इसमें किस टाइप का प्रोसेसर है, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, 1.6 गीगाहर्ट्ज, 3.2 गीगाहर्ट्ज, 1.9 गीगाहर्ट्ज सीपीयू है। सुना है कभी ऐसा? सुना है कभी ऐसा? जी हां, सुना होगा। वो क्या होता है? वो होता है सीपीयू का क्लॉक रेट, कि किस रेट से सीपीयू ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है। अगर रेट पता है तो क्या हम रेट से साइकिल टाइम निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो रेट से साइकिल टाइम निकालने का सिंपल फॉर्मूला क्या हुआ? 1 डिवाइड बाय सीपीयू की फ्रीक्वेंसी, जिसे हम क्लॉक रेट बोलते हैं। अब ये इसका मीनिंग क्या है? मैथमेटिकली तो समझ में आ गया, कंसेप्चुअली भी तो समझ में आना चाहिए ना कि सर ये है क्या, क्लॉक रेट है क्या। अगर क्लॉक रेट गिवन है 1.6 गीगाहर्ट्ज, अगर क्लॉक रेट गिवन है लेट्स से 1.6 गीगाहर्ट्ज, तो मीनिंग क्या है 1.6 गीगाहर्ट्ज का? चलिए, हर्ट्ज अगर आप लोग को यूनिट नहीं पता है तो मैं बता दूँ, हर्ट्ज होता है पर सेकेंड और गीगा होता है टेन टू द पावर नाइन। तो इसका मीनिंग है 1.6 into ten to the power nine operations CPU can do per second. एक सेकेंड में सीपीयू इतने नंबर ऑफ ऑपरेशंस परफॉर्म करने की कैपेबिलिटी रखता है। और ये ऑपरेशन कौन से ऑपरेशंस हैं? रिकॉल करो मेरे पहले के lectures. मेमोरी तो बहुत शार्प है आप लोग की, सब याद रहता है, है ना? फालतू की चीजें याद रहेंगी, काम की चीजें नहीं। सीपीयू एक बार में क्या एक पूरा इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर सकता है? नहीं, सीपीयू एक बार में सिर्फ और सिर्फ एक माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म करता है। याद करो मैंने कहा था कि माइक्रो ऑपरेशन एक एक छोटे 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 ऐसे ऑपरेशन होते हैं जिनके सीक्वेंस से सीपीयू एक पूरा ऑपरेशन परफॉर्म करता है या इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करता है। तो ये जो मैंने लिखा है ना 1.6 point six into ten to the power nine, आप समझ सकते हो इतने number of micro operation CPU maximum execute कर सकता है या परफॉर्म कर सकता है पर सेकेंड में। एक सेकेंड में इतने माइक्रो ऑपरेशन। तो एक माइक्रो ऑपरेशन के लिए कितना टाइम लगेगा? जस्ट ऑपोजिट दिस। तो साइकिल टाइम का मतलब क्या हुआ? अब आपको समझ में आ जाएगा। साइकिल टाइम का मतलब होता है कि सीपीयू एक सबसे छोटे ऑपरेशन को परफॉर्म करने में कितना टाइम लेता है। That is the CPU cycle time. क्या होगा साइकिल टाइम सीपीयू का?
The time CPU takes to perform a small operation, micro operation. बोलो इतना समझ में आया कि नहीं आया? और ये जो मैंने लिखा है इसको एक डब्बे में पैक कर लो, और दिवाली का जो सोन पपड़ी होता है ना वैसा पैक करना कि ये डब्बा खुले ही ना, एकदम आपके साथ एग्जाम तक जाना चाहिए, तब तक याद रहना चाहिए, है ना। दिवाली का जो सोन पपड़ी का डब्बा होता है वो खुलता नहीं है, यहाँ वहाँ पास होता रहता है। वैसा ही ये भी डब्बा है, पैक करो और ऐसे पैक करो कि फिर वो खुले नहीं, भूल नहीं जाना इसको। बहुत सिंपल, बहुत सिंपल है ना। तो एक सीपीयू साइकिल टाइम वो साइकिल टाइम है जिसमें कि सीपीयू एक छोटा माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है, और उसके बेसिस पे हमने रेट ले लिया कि एक सेकंड में सीपीयू कितने number of micro operation perform कर सकता है, वो होगा सीपीयू का क्लॉक रेट। तो याद रखें CPU cycle time clock rate में क्या है आपका रिलेशन और सीपीयू साइकिल टाइम होती क्या है, है ना। चलो आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और एक और चीज देखते हैं, सीपीआई। अच्छा आप लोग एक काम करो, रिकॉल करो कि एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए सीपीयू को क्या-क्या करना पड़ता है। बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। पहले इंस्ट्रक्शन फेच करो, है ना, फिर डिकोड करो, फिर इफेक्टिव एड्रेस कैलकुलेट करो, फिर ऑपरेंड फेच करो, फिर एग्जीक्यूशन करो और फिर राइट बैक करो। इतना करने के बाद एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होता है। तो क्या एक इंस्ट्रक्शन को सीपीयू एक स्टेप में परफॉर्म कर दिया? नहीं, सिक्स स्टेप लगे। जी हां। अब ये सिक्स स्टेप में हो सकता है इंस्ट्रक्शन के फेच करने के लिए सीपीयू को एक या दो या तीन साइकिल लग जाए, चार साइकिल लग जाए, पता नहीं, मुझे क्या पता कितनी साइकिल लगेंगी, बट हां इतना समझ में आता है कि एक इंस्ट्रक्शन फेच को करने में भी एक से ज्यादा साइकिल लग सकती है, डिकोड करने में भी एक से ज्यादा साइकिल लग सकती है, बिल्कुल एग्जीक्यूशन के लिए भी एक से ज्यादा साइकिल लग सकती है। तो फिर क्या होगा? तो फिर क्या होगा अगर ऐसा है तो क्या एक पूरे इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए एक से ज्यादा साइकिल लगेगी, हां या ना? क्या एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए सीपीयू को एक से ज्यादा साइकिल लगेगी? ऑफ कोर्स लगेगी। कितनी, कितनी साइकिल? करो काउंट, काउंट करके और उसको एक मैट्रिक, एक पर्टिकुलर वैल्यू के थ्रू रिप्रेजेंट कर दिया जिसका नाम है सीपीआई। फुल फॉर्म में ही डेफिनेशन है, मेरे को डेफिनेशन देने का जरूरत ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहां लिखा है सीपीआई का फॉर्मूला या नेम जो फुल फॉर्म होता है वो होता है साइकिल्स पर इंस्ट्रक्शन। एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए कितनी नंबर ऑफ साइकिल ये सीपीयू लेगा।
तो उसको क्या बोल दिया? सीपीआई, है ना। मैंने कहा कि एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए ऑन एन एवरेज एक पर्टिकुलर सीपीयू 6 साइकिल लेता है, अज्यूम करो, और उस सीपीयू का साइकिल टाइम दे रखा है 2 नैनोसेकेंड का, एक, एक साइकिल 2 नैनोसेकेंड की, अनदर साइकिल 2 नैनोसेकेंड की, ऐसी 6 साइकिल लगी एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो बताओ टोटल नैनोसेकेंड में टाइम कितना लगा एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए? एक इंस्ट्रक्शन को आपने 6 साइकिल में कंप्लीट किया, उसका सीपीआई 6 और साइकिल टाइम हो गया 2 नैनोसेकेंड, एक साइकिल 2 नैनोसेकेंड की, तो टोटल टाइम कितना हो गया? 6 इंटू 2, 12 नैनोसेकेंड। एक इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन टाइम कितना हुआ? सीपीआई इंटू साइकिल टाइम। अगर एक इंस्ट्रक्शन के लिए इतना टाइम लगेगा तो 1000 इंस्ट्रक्शंस के लिए कितना लगेगा? 1000 into CPI into cycle time. इतने लोग लाइव हैं, आंसर कोई नहीं कर रहा। मुझे नहीं लगता कि आप लोग अब ल-, लंच कर रहे होंगे कि आपके हाथ गंदे हैं, आई कैन नॉट टाइप, है ना। और मुझे ऐसा भी नहीं लगता कि इस टाइम पे तुम लोग बहुत ज्यादा सो रहे होंगे। अब तो नींद खुलने का टाइम हो गया, चाय वाय पीने के बाद आराम से पढ़ने का टाइम हो गया, है ना। तो क्या कहा मैंने आपको यहां पे कि यहां पे कि एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए सीपीआई लगेंगी इतनी और टाइम है साइकिल का इतना, तो टोटल कितना टाइम हो जाएगा एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए? सीपीआई इंटू साइकिल टाइम। तो ऐसे एन नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए n into CPI into cycle time. ठीक है, तो एग्जीक्यूशन टाइम अगर मैं लिखना चाहूं फॉर वन इंस्ट्रक्शन तो वो कितना हो जाएगा? CPI into cycle time. But मुझे पता है कि साइकिल टाइम को हम रिप्रेजेंट करते हैं क्लॉक रेट में भी। ये देखो, cycle time is equal to 1 by clock rate और clock rate equal to 1 by cycle time. जी हाँ, तो क्या हम इसको इक्वल टू ऐसा लिख सकते हैं सीपीआई डिवाइड बाय क्लॉक रेट? बताओ सही लिखा कि नहीं? क्या ये सही लिखा है? अगर ये सही लिखा है और आपको सेकंड कंसेप्ट भी समझ में आ गया है तो वेरीफाई करो। अगर एक इंस्ट्रक्शन के लिए इतना, तो फॉर एन इंस्ट्रक्शंस Execution time will be n into what? CPI into cycle time, or other formula is n into CPI divided by clock rate. बोलो बांगड़ू, समझा कि नहीं समझा? इतना मेरे को समझता ही, आगे पढ़ाने का सर। अगर आप ऐसा कहेंगे तो हम आगे बढ़ जाएँगे। इतना क्लियर हुआ, बहुत सिंपल सा कंसेप्ट था, मैंने बता दिया। बट एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी जो मैंने आपको अभी तक नहीं बताई, शायद आपके दिमाग में आई हो या नहीं आई हो, फिर भी बताना तो जरूरी है, वो ये है कि क्या हर एक इंस्ट्रक्शन जो सीपीयू में एग्जीक्यूट होता है वो एक ही टाइप का होता है? नहीं, अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं। कुछ एडिशन के लिए होते हैं, कुछ सब्ट्रैक्शन के लिए, कुछ मूव के लिए, कुछ ब्रांच टाइप के लिए, कुछ लोड के लिए, कुछ स्टोर के लिए, मल्टीपल टाइप के इंस्ट्रक्शन हो सकते हैं। जी हाँ, तो क्या हर एक इंस्ट्रक्शन को एक जैसी नंबर ऑफ साइकिल्स लगती है? हर एक इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन के लिए सेम नंबर ऑफ साइकिल लगेंगी? बताओ जल्दी से। नहीं, अलग-अलग लग सकती है, अलग-अलग लग सकती है। जी हाँ, तो फिर सर आपने यहां पे जो सीपीआई यूज किया वो अलग-अलग होगा। हमने n number of instruction execute किए, उनमें से कुछ इंस्ट्रक्शन को चार ही साइकिल लग रही है, कुछ को छह, कुछ को पांच, कुछ को चार, कुछ को दो, कुछ को एक, कुछ को छह वापस। तो अगर अलग-अलग लगेंगी तो आपने ये सीपीआई फिर एक कॉमन कैसे लिख दिया? तो उसके लिए मुझे एक छोटी सी चीज करनी पड़ेगी। वो क्या है, ये जो सीपीआई मैंने लिखा है, ये सीपीआई एक कॉमन सीपीआई, एवरेज सीपीआई लिखना पड़ेगा मुझे। क्या लिखना पड़ेगा यहां पे? Average CPI. तो जो भी आपने सीपीआई लिखा है वो एवरेज सीपीआई है, आपने कुछ तो करके कैलकुलेट किया है और वो एवरेज सीपीआई फिर आपको यूज करना है। अब आप बोलोगे कि सर अगर अलग-अलग सीपीआई दे रखे हैं तो एवरेज निकालने का जो मेथड है वो सेम है क्या? जितनी भी सीपीआई है उनका एवरेज निकाल लो, सम करके और divide by number of total different CPI. ऐसा नहीं होता है। सीपीआई को एवरेज कैलकुलेट अगर करना है तो उसके लिए थोड़ी सी डिफरेंट मेथड होती है, मैं बताऊंगा यहां पे।
है ना, देख लेते हैं। ये देखो, एक इंस्ट्रक्शन, एक पूरा प्रोग्राम आपने एक्चुअली एग्जीक्यूट किया, एक प्रोग्राम आपने एग्जीक्यूट किया और उस प्रोग्राम में आपने चार टाइप के इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट किए। कुछ इंस्ट्रक्शन थे एएलयू टाइप के, मतलब जिनका ऑपरेशन एएलयू में हो रहा था, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, एंड और एक्स और नॉट कुछ टाइप के। फिर कुछ लोड एंड स्टोर टाइप के इंस्ट्रक्शन है जिसमें आपने मेमोरी एक्सेस की, फिर कुछ ब्रांच टाइप के इंस्ट्रक्शंस हैं और फिर बाकी के अदर कैटेगरी इंस्ट्रक्शन है। ये एएलयू हर एक, हर एक एएलयू टाइप का इंस्ट्रक्शन को लगता है एक साइकिल। फॉर एग्जाम्पल हमने ले लिया लोड एंड स्टोर टाइप के हर एक इंस्ट्रक्शन को लगती है तीन साइकिल, हर एक ब्रांच टाइप के इंस्ट्रक्शन को लगती है चार साइकिल, अदर टाइप के इंस्ट्रक्शन को लगती है पाँच साइकिल। एक प्रोग्राम आपने एग्जीक्यूट किया और उसमें ये देखा, ऑब्जर्व किया कि उस प्रोग्राम में एएलयू टाइप के 48% इंस्ट्रक्शंस हैं, लोड एंड स्टोर टाइप के 10% इंस्ट्रक्शन है, ब्रांच टाइप के 39% इंस्ट्रक्शन है और अदर टाइप के 3% इंस्ट्रक्शन है। Percentage of occurrence of these type of instructions in that specific program जो आप एग्जीक्यूट करके और सीपीआई एवरेज कैलकुलेट करना चाह रहे हो। हमने यहां पे अज्यूम किया, क्वेश्चन में नहीं मेंशन्ड है, अ, अज्यूम करते हैं कि हमारे पास नेक्स्ट पेज पे है नहीं, टोटल नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो है वो है 200। टोटल 200 नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस आपके पास थे, किसमें? उस प्रोग्राम में। उन 200 में से 48% एएलयू के टाइप थे, 48% एएलयू टाइप के थे। तो क्या आप बता सकते हो एएलयू टाइप के कितने नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस आपने एग्जीक्यूट किए इस प्रोग्राम में? बताओ। 48% ऑफ 200, 48% ऑफ 200 कितना हुआ? 48% ऑफ 200 अगर आप लेंगे, 48% ऑफ 200 will be 90, कितना? 96, 96। 10% ऑफ 200 लोड एंड स्टोर टाइप के, मतलब 20 इंस्ट्रक्शंस आपने लोड एंड स्टोर टाइप के एग्जीक्यूट किए। फिर आपने 39% ब्रांच टाइप के, 39% ब्रांच टाइप के मतलब 78 number of instructions branch type के एग्जीक्यूट किए, और लास्ट में 3% अदर टाइप के, 3% अदर टाइप के मींस 6 इंस्ट्रक्शंस। क्या ये टोटल 200 हो रहे हैं? देखो एक बार, 6 6 12 प्लस 8 20, 9 plus 7 plus 2, 9 and 9, 18 plus 2, yes correct, 200 number of instructions.
ये हो गए। इतने नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन आपने एग्जीक्यूट किए अलग-अलग टाइप के और उनके अलग-अलग साइकिल्स हैं। अब मैं निकालूँगा कि ये 200 नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए टोटल नंबर ऑफ साइकिल कितनी लगी। मुझे क्या निकालना है? एवरेज। एवरेज के लिए क्या करना है, मैंने टोटल 200 इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट किए हैं, टोटल 200 इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए कितनी नंबर ऑफ साइकिल लगी निकाल लो, वो टोटल को डिवाइड करेंगे फिर 200 से, तो हमें एवरेज सीपीआई मिल जाएगा, है ना। यही करना है, चलो कर लेते हैं। टोटल साइकिल कैसे निकलेगी, हमने एएलयू टाइप के सर 96 इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट किए और 96 इंस्ट्रक्शन के हर एक इंस्ट्रक्शन को एक एक साइकिल लगी, तो एएलयू टाइप के टोटल जितने भी इंस्ट्रक्शन आपने एग्जीक्यूट किए टोटल साइकिल्स कितनी लगी। एएलयू टाइप के इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए टोटल नंबर ऑफ साइकिल्स कितनी लगी बताओ। 96 into 1। Load and store type के आपने 20 इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट किए और हर एक इंस्ट्रक्शन को लगते हैं 3 साइकिल, लिखा है यहां पे 3 साइकिल, 20 इंस्ट्रक्शन हर एक के लिए 3, तो टोटल कितनी लगाई आपने 60। 78 हर एक के लिए 4, कितनी हो जाएंगी चार सौ तो अट्ठाईस, चा-, चार उठो बत्तीस आएगा, ओके चार बत्तीस, थर्टी टू, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, तीन सौ तेरह, ओहो 2 लिखना पड़ेगा, ओके 2, फाइन, 312 है ना, और 6 इंटू फाइव थर्टी। टोटल साइकिल्स कितनी हो गई काउंट करो, चलो टोटल साइकिल्स कितनी हो गई है काउंट करो, टोटल कितना हो रहा है काउंट करो, ऐड कर लो इन सबको, तो यहां पे हो जाएंगे 90, 312 एंड 90, 402, 402 प्लस 96, 498, 498 आ रहा है। देखो एक बार कंफर्म करो, अगर 498 टोटल नंबर ऑफ साइकिल्स हैं, 498 टोटल नंबर ऑफ साइकिल्स हैं फॉर 200 इंस्ट्रक्शंस, देन एक इंस्ट्रक्शन के लिए ऑन एन एवरेज कितना लगा, तो एवरेज सीपीआई हो जाएगी हमारी 498 डिवाइड बाय 200, 2.49 is the average CPI. Good. Thank you so much, Samarth. Keep learning, just keep learning, keep learning, बस कीप लर्निंग, ओके? चलो, तो अगर आपके पास एवरेज सीपीआई आया 2.49, तो हम यहाँ पे समराइज कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम और इस पर्टिकुलर सिनारियो के लिए एवरेज सीपीआई जो सीपीयू का होगा वो 2.49 होगा। बट क्या ये एवरेज सीपीआई किसी एक प्रोसेसर के लिए फिक्स्ड है? नहीं। क्यों सर? अगर आपने एएलयू टाइप के ज्यादा इंस्ट्रक्शन कर दिए और दूसरे टाइप के कम नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन किए तो हो सकता है सीपीआई जो है और कम हो जाए। क्यों? क्योंकि एएलयू को एक ही साइकिल लगती है। तो नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है अलग-अलग कैटेगरी के, अगर वो कम ज्यादा होंगे तो जो आपका क्या आपका जो सीपीआई है वो बदल सकता है। सो सीपीआई एक प्रोसेसर के लिए फिक्स नहीं होता है, किस टाइप के इंस्ट्रक्शन कितने एग्जीक्यूट करते हो आप उस पर डिपेंड करेगा। ये पॉइंट लिख लीजिएगा। Uh, CPI for a processor is not constant, it depends on how many number of instructions you are executing of what type. ठीक है, चलो, ओहो ज्यादा आगे चले गए। एक और चीज बची है यहां पे, एक और चीज बची है यहां पे, और वो है कि ये जो मैंने एवरेज सीपीआई लिखा है इसका हमें लिखना है फॉर्मूला। फॉर्मूला तो चाहिए, हाँ जी, हर वक्त हमको फॉर्मूला चाहिए होगा। तो फॉर्मूला कहां से मिलेगा? फॉर्मूला मिलेगा मिस्टर इंडिया के पास। चलो चलते हैं मिस्टर इंडिया के पास। फॉर्मूला क्या है एवरेज सीपीआई का? थोड़ा और नीचे लिखते हैं इसको। सबसे पहले तो आपने ये समेशन लिया और इस समेशन को आपने डिवाइड किया टोटल नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन से, है ना? ठीक है, चलो अब टोटल नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन से अगर आपने डिवाइड किया है तो ये समेशन है किसका? ये समेशन है number of instruction of that specific type into उस टाइप का सीपीआई का, राइट? तो हम यहां लिखेंगे number of instruction of that type I into CPI of that instruction type I. इनका मल्टीप्लिकेशन का समेशन आपने ले लिया, I equals to 1 to sum x. X is what? X type की कैटेगरी के आपके पास इंस्ट्रक्शंस हैं। और फिर डिवाइड करो इसको किससे? टोटल नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन से। ठीक है, एक नया वेरिएबल ले लिया आपने, j equals to 1 to x, अलग-अलग टाइप के instructions, n equals to N J. अलग अलग टाइप के टोटल कितने इंस्ट्रक्शन थे? 200। ये रहे, इनका समेशन भी करोगे तो आपको 200 मिलेगा। जी हाँ, इन सब का समेशन 200, उससे डिवाइड किया आपने, जी हाँ, बट किसको? इसके मल्टीप्लिकेशन को। अब यहाँ पे एन आई क्या है, अगर आप चाहें तो एक ही वेरिएबल भी ले सकते हैं, बेटर होगा आपके लिए, वरना बोलोगे सर यहाँ पे जे यहाँ पे आई, ले लो यार एक ही वेरिएबल ले लो, क्या फर्क पड़ता है तुमको, कौन सा ये फॉर्मूला याद रहेगा, रहेगा क्या? रहेगा। What is N I? N I is number of instructions of type I. CPI I is CPI for instructions of type I. और X क्या है? Total distinct type of instructions. कितने अलग-अलग टाइप के आपके पास इंस्ट्रक्शंस हैं, उनकी कैटेगरी के वैल्यू। बहुत सिंपल है, फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, कंसेप्ट याद रहेगा, फॉर्मूला अपने आप बनेगा। आपको अगर कंसेप्ट याद रहेगा फॉर्मूला ऑटोमेटिकली बन जाएगा। ठीक है, चलो अब बात करते हैं कि ये जो सीपीआई है, जो भी कुछ हमने निकाला, उसके बेसिस पे हम एक परफॉर्मेंस मैट्रिक निकालते हैं, है ना। और वो परफॉर्मेंस मैट्रिक क्या है? M I P S. M I P S का फुल फॉर्म किसी को पता है? मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड। एक सीपीयू एक सेकेंड में कितने नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर सकता है, ये काउंट हमें सीपीयू का परफॉर्मेंस देगा। ये किस चीज के लिए यूज में आता है? MIPS. It is used to measure the performance of CPU. Used कहां गया भाई? Used to give CPU's performance और measure. CPU का परफॉर्मेंस मेजर करने के लिए यूज में आता है। बट नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन जो सीपीयू एक सेकंड में एग्जीक्यूट करता है वो करोड़ों में होते हैं, लाखों और करोड़ों में होते हैं। वो वैल्यू बहुत बड़ी होती है। तो उस वैल्यू को छोटा लिखने के लिए, हैंडी बनाने के लिए उस वैल्यू को हम मिलियन में लिख देते हैं। मिलियन इज 10 लाख 10 टू द पावर 6। तो अगर सपोज आपके पास में एक सेकेंड में एक सीपीयू 20 लाख इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर सकता है तो 20 लाख को हम लिख देंगे 2 मिलियन इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर सकता है सीपीयू। अगर आपके पास ऐसे ही कोई सीपीयू है जिसमें 1 करोड़ इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो सकते हैं एक सेकेंड में, तो हम उसके लिख देंगे 10 मिलियन हो गया। 10 मिलियन इंस्ट्रक्शन सीपीयू एग्जीक्यूट कर सकता है। वैल्यू छोटी रहती है, आसान रहती है याद करने में और रिप्रेजेंट करने में भी। ठीक है, चलो अब बात करते हैं कि ये अगर एमआईपीएस हमें मिल गया, नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन कितने एग्जीक्यूट किए हैं सीपीयू ने, तो हमें पता है कि ये है एग्जीक्यूशन टाइम, ये रहा, ये रहा एग्जीक्यूशन टाइम एक इंस्ट्रक्शन को नहीं, एन नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए। अगर इतने टाइम में n number of instruction execute हुए हैं तो एक सेकंड में कितने इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होंगे? तो हम यहां लिखेंगे एमआईपीएस का सिंपल सा कंसेप्चुअल फॉर्मूला पर सेकंड। जी हां, एन नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन इतने टाइम में, तो एक सेकंड में कितने, इसको डिवाइड कर देंगे टोटल एग्जीक्यूशन टाइम से। Number of instructions executed divide by total time. मैंने कहा कि 60 सेकंड्स में आपने सम एक्स नंबर ऑफ और n number of instruction execute कर लिए, तो एक सेकंड में कितने एग्जीक्यूट करोगे? Sum number of instruction divide by 60, है ना। तो अगर number of instruction divide by total time है आपके पास, नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन तो हमने मान लिया कि वो होता है एन, है ना, divide by total instruction execution time कितना है, n into CPI into cycle time. लिख दिया मैंने फॉर्मूला जो हमने पहले फॉर्मूला लिखे थे, एन से एन कैंसिल हो जाएगा, तो ये बनेगा आपके पास 1 divide by CPI average into cycle time. But ये वैल्यू एमआईपीएस की तो नहीं होगी, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन मिल रहे हैं, number of instructions in million तो नहीं मिलेंगे। अगर 20 लाख से तो उसको 2 लिखना है, अगर 40 लाख से तो उसको 4 लिखना है। कैसे?
डिवाइड करेंगे एक मिलियन वैल्यू से। जो वैल्यू यहाँ पे number of instruction पर सेकेंड या पर यूनिट ऑफ टाइम मिलेगा उसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा मिलियन वैल्यू से, ताकि जो वैल्यू मिले आपको 2 3 4 वो मिलियन में मिले। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, into ten to the power six, ताकि जो वैल्यू मिले वो मिलियन में मिले, राइट। ये इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड था, टेन टू द पावर सिक्स से डिवाइड करने पे मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड हो जाएगा। तो यहाँ पे भी आपको डिवाइड करना पड़ेगा इसको टेन टू द पावर सिक्स से, और यहाँ पे भी। अब आपको पता है कि साइकिल टाइम को आप लिख सकते हो वन बाय क्लॉक रेट, तो ये क्लॉक रेट ऊपर आ जाएगा। हम एम आई पी एस का फॉर्मूला ये भी लिख पाएँगे, और एक और बनेगा हमारे पास एम आई पी एस का फॉर्मूला, वो क्या होगा क्लॉक रेट के टर्म्स में। चलो कलर चेंज करके लिख देता हूं। तो क्लॉक रेट की टर्म्स में एम आई पी एस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, नहीं हो रहा ये। तो क्लॉक रेट की टर्म्स में एम आई पी एस का फॉर्मूला होगा इक्वल टू क्लॉक टाइम ऊपर clock rate divided by CPI average into ten to the power six. ये दो फॉर्मूलाज हैं जो आप याद रख लीजिए, कंसेप्चुअली भी निकल जाएँगे अगर लिख लोगे तो, याद रख लोगे तो भी सही है। चलो अब इसी क्वेश्चन में हमारे पास सीपीआई एवरेज तो निकल गया है ना, सीपीआई एवरेज तो निकल गया, क्या हम एमआईपीएस निकाल सकते हैं अगर दे रखा है 200 मेगाहर्ट्ज का आपके पास सीपीयू क्लॉक रेट है तो? सीपीयू का क्लॉक रेट दे रखा है 200 मेगाहर्ट्ज, सीपीआई एवरेज दे रखा है, क्या हम एमआईपीएस का ये वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, clock rate divide by CPI average into ten to the power six, क्या लगा सकते हैं? जी हाँ लगा सकते हैं। तो एमआईपीएस जो हमें यहाँ से मिलेगा वो मिलेगा, क्या लिखा है वहाँ पे, clock rate 200 megahertz divided by 2.49 into ten to the power six. अब देखो ये मेगा होता है two to the power ten to the power six, ये है टेन टू the power six, cancel हो गया, हर्ट्ज नीचे आएगा, बनेगा पर सेकेंड, ये बन जाएगा आपके पास 200 डिवाइड बाय 2.49। जल्दी से कैलकुलेट करके बताओ, मैं भी कैलकुलेट करता हूँ जल्दी से। 200 डिवाइड बाय 2.49 आएगा 80.321। ये रहा आपके पास एमआईपीएस का। मेगा से ten to the power six cancel, hertz नीचे आएगा, पर सेकेंड बन जाएगा। ये है वैल्यू आपके पास एमआईपीएस की विद द गिवन वैल्यू। ये रहा आपके पास 200 मेगाहर्ट्ज गिवन था क्वेश्चन।
चलो अब एक क्वेश्चन GATE में आया था 2014 का, जो कि हमने जो ये डिस्कशन किया है इसी डिस्कशन के अराउंड था। बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत सिंपल सा ये क्वेश्चन था। क्वेश्चन बोलता क्या है, consider two processors P1 and P2। जैसे ही हम ये रीड करते हैं ना, हमारा माइंड ऑपरेटिंग सिस्टम के पास चले जाता है और ये प्रोसेसर की जगह ना प्रोसेसेस दिखती है, two processors P1 and P2, पर ये प्रोसेसर है सीपीयू, है ना, वो याद रखिएगा। Executing the same instruction set, क्या मतलब है इसका? इसका मतलब क्या है? सेम इंस्ट्रक्शन सेट मतलब क्या? एक ही टाइप के इंस्ट्रक्शन ये दोनों सीपीयू सपोर्ट कर रहे हैं। आगे दे रखा है assume that under identical conditions for the same input. Identical condition मतलब उस सीपीयू में सब कुछ सेम है, रैम सेम है, आपके पास बसेस सेम है, सीपीयू का डिजाइन सेम है, ऑलमोस्ट हर चीज सेम है। और इनपुट जो दे रखा है मतलब जो प्रोग्राम आप उस पर रन कर रहे हो वो भी सेम टू सेम है, प्रोग्राम के लिए जो वैल्यूज दे रखी है वो भी सेम टू सेम है। A program running on P2 takes 25% less time but incurs 20% more CPI. P2 पे जो प्रोग्राम रन करता है उसमें क्लॉक रेट और सीपीआई का डिफरेंस है। क्या बोलता है कि P2 25% कम टाइम लेता है बट 20% मोर सीपीआई लगाता है। किसके कंपैरिजन में? As compare to a program running on P1। चलो ये कंपैरिजन लिख लेते हैं, कंपैरिजन लिख लेते हैं। तो कंपैरिजन क्या लिखा हमने? सबसे पहले तो एग्जीक्यूशन टाइम, अगर P1 का प्रोसेसर P1 में एग्जीक्यूशन टाइम लगता है T1 और प्रोसेसर P2 में एग्जीक्यूशन टाइम लगता है T2, तो क्या लिखा है इसने? T2 का टाइम जो है वो 25% लेस है T1 से। मतलब अगर T1 का टाइम T1 है तो T2 25% less, मतलब क्या 75% ऑफ T1 हो जाएगा। 1 minus 0.25 of T1 which is 0.75 of T1 fraction में। फिर आगे दे रखा है but incurs 20% more CPI, CPI ज्यादा है। सीपीआई अगर यहां पे C1 है, यहां C2 है, तो C2 20% ज्यादा है इसके कंपैरिजन में, जी हां, तो फ्रैक्शन में कितना हो जाएगा 1.2 ऑफ C1, 25% और 25, 20% ज्यादा है। ले लिया हमने, लिख दिया एज इट इज कंपैरिजन। फिर आगे दे रखा है if the clock frequency of P1 is 1 gigahertz, frequency मतलब क्लॉक रेट, फ्रीक्वेंसी का मतलब है क्लॉक रेट।
तो F1 की फ्रीक्वेंसी दे रखी है 1 गीगाहर्ट्ज की। Then the clock frequency of P2 is, P2 की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? चलो अब हमें कुछ एक ऐसा फॉर्मूला या रिलेशनशिप पता करना है जहां पे एग्जीक्यूशन टाइम टोटल पूरे, पूरे प्रोग्राम का, सीपीआई और फ्रीक्वेंसी मतलब क्लॉक रेट इंक्लूडेड रहे। तो हम यहां जाते हैं, हमारे फॉर्मूलाज में ढूंढने की कोशिश करते हैं। यहां साइकिल टाइम है, क्लॉक रेट नहीं है, एमआईपीएस का फॉर्मूला है, ये ठीक लग रहा है। एन नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन के लिए execution time is equal to N number of instruction है, सीपीआई एवरेज है, क्लॉक रेट भी है। तो क्लॉक रेट मतलब फ्रीक्वेंसी है, यहां पे सीपीआई है और एग्जीक्यूशन टाइम है, तीनों है। ये फॉर्मूला सही लग रहा है, इस फॉर्मूला को लेके चलते हैं उधर। इस फॉर्मूला को N into CPI average divide by clock rate, ठीक है, ये इस फॉर्मूला को यहां लेके चलते हैं। तो ये हमारे पास है एन इंस्ट्रक्शन का execution time is equal to कितना दे रखा है, number of instruction into clock rate ऊपर है, जी हाँ, नहीं नहीं, सीपीआई एवरेज है ऊपर, डिवाइड बाय क्लॉक रेट, है ना। अब इसमें एक चीज मिसिंग है, नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन एन। दोनों प्रोसेसर्स में नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस कितने होंगे? दोनों केस में नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन सेम रहेंगे। कैसे? इन्होंने क्वेश्चन में दिया है कि दोनों प्रोसेसर्स एक ही टाइप के इनपुट को एक्सेप्ट कर रहे हैं और एक ही टाइप के इंस्ट्रक्शन सपोर्ट करते हैं, तो जो भी प्रोग्राम आया उसमें नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन जो बनेंगे सेम टू सेम बनेंगे। ऑफ कोर्स क्योंकि सेम इनपुट और आइडेंटिकल कंडीशन दे रखी है तो number of instruction same to same है। अगर N1 equal to N2 हमने लिख लिया तो क्या हम एन की वैल्यू निकाल सकते हैं यहां पे से? यस, एन की वैल्यू क्या आएगी? किसी भी सीपीयू के लिए एन की वैल्यू होगी execution time into clock rate, जो हम यहां फ्रीक्वेंसी लिख रहे हैं, डिवाइडेड बाय सीपीआई एवरेज। तो एक काम करते हैं, ये लिख लेते हैं time for first T1 into CPI, no clock rate, clock rate for first is 1 gigahertz divided by CPI for first is C1 is equal to N2 के लिए T2, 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 T2 है 0.75 ऑफ T1 into frequency मुझे नहीं पता सेकेंड सीपीयू की, divided by C2, C2 is 1.2 of C1। यहां से F2 की वैल्यू अगर आप निकालोगे तो वो आ जाएगी, देखो T1 से T1 कैंसिल, C1 से C1 कैंसिल, क्या आएगी F2 की वैल्यू? F2 की वैल्यू आएगी 1.2 डिवाइड बाय 0.75 five into one gigahertz. Solve करो इसको, क्या आएगा? 1.2 डिवाइड बाय 0.75, आंसर आएगा आपके पास 1.6 गीगाहर्ट्ज। बहुत ब्यूटीफुल, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था कि एक चीज मिसिंग दे रखी है और इतनी इंफॉर्मेशन दे दी ताकि आप एन नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन को कॉमन रख पाए। और एनएटी टाइप का क्वेश्चन था 1.6, gate 2014 पहली बार एनएटी टाइप के क्वेश्चंस आए थे यहां पे। चलो ग्रेट, गुड राहुल। अब बात करते हैं एएलयू के बारे में। आलू क्या होता है? आलू, आलू एक वो सब्जी है जो हर एक दूसरी सब्जी में ब्लेंड हो जाती है, है ना। यहां पे भी एएलयू वो चीज है जो हर जगह काम आता है, हर चीज के लिए काम आता है। किस किस चीज के लिए? अरिथमेटिक ऑपरेशन एएलयू करेगा और लॉजिकल ऑपरेशंस एएलयू करेगा। अगर इफेक्टिव एड्रेस कैलकुलेशन के लिए कंप्यूटेबल एड्रेसिंग मोड में एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट चाहिए, ये एएलयू करेगा। अगर प्रोग्राम काउंटर को इंक्रीमेंट करना है फेच के टाइम पे तो भी एएलयू करेगा। अगर आपके पास अलग से इंक्रीमेंटर नहीं है तो एएलयू में ही इंक्रीमेंट होगा पीसी का भी, है ना। अगर आप स्टैक एक्सेस करते हो, स्टैक पे पुश एंड पॉप करते हो, तो स्टैक पॉइंटर को भी इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट करना है, वो कौन करेगा? ये करेगा। तो एएलयू बहुत कुछ करता है, arithmetic operations, logic operations, effective address calculation में भी काम आ सकता है, प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू को इंक्रीमेंट करने के भी काम आ सकता है, स्टैक पॉइंटर की वैल्यू को इंक्रीमेंट करने के भी काम आ सकता है, ठीक है। साथ ही साथ कंडीशन चेक करने के लिए भी एएलयू का एक रजिस्टर काम आता है, याद है स्टेटस रजिस्टर कहा था मैंने, है ना। यस, तो बहुत कुछ एएलयू करता है। बट ये एएलयू जो है उसकी डिजाइन हमें समझनी पड़ेगी। क्या एएलयू सिर्फ एक ही टाइप का ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है कि एडिशन तो एडिशन ही या फिर सब्ट्रैक्शन तो सब्ट्रैक्शन, दूसरा कुछ नहीं कर सकता? नहीं, मल्टीपल टाइप के ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है। जी हाँ। तो जब एएलयू का डिजाइन होता है हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे कुछ इस तरीके से। रिप्रेजेंटेशन के लिए ऐसा एक डिजाइन बनाया जाता है। इस एएलयू में आप दो इनपुट लेते हैं, ये होते हैं इनपुट ऑपरेंड्स, जिन ऑपरेंड्स पे आपको ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं, है ना। मैं इतना तो आपको बता चुका हूं कि जब ये एएलयू इन इनपुट ऑपरेंड्स पे ऑपरेशन परफॉर्म करेगा तो रिजल्ट जनरेट होता है। सबसे पहले रिजल्ट तो जनरेट होता है एक्यूमुलेटर में, और फिर वहां से राइट बैक जो होता है ना आपका इंस्ट्रक्शन साइकिल का राइट बैक द रिजल्ट, फिर वहां उस फेज में ये एक्यूमुलेटर से जहां भी डेस्टिनेशन है इंस्ट्रक्शन का वहां हम इसको राइट बैक कर देते हैं, ठीक है। बट एक और चीज मैंने आपको बताई थी कि ये एएलयू एक और आउटपुट जनरेट करता है जिसका नाम है स्टेटस याद है? और ये स्टेटस हम कहां रखते हैं? पीएसडब्ल्यू में, स्टेटस रजिस्टर या फ्लैग रजिस्टर में, याद है? एक चीज जो मैंने आपको नहीं बताई वो ये थी कि इस एएलयू में एक और टाइप का इनपुट आता है। अभी आपने एग्री किया कि सर एएलयू मल्टीपल टाइप के ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है, एडिशन भी कर सकता है, सब्ट्रैक्शन भी कर सकता है, डिवीजन भी कर सकता है, एंड भी कर सकता है, और भी कर सकता है, इंक्रीमेंट कर सकता है, डिक्रीमेंट कर सकता है, बहुत सारे ऑपरेशन एएलयू परफॉर्म कर सकता है। तो इस एएलयू में ये जो दोनों इनपुट आए हैं उन पे at a moment, at a particular time कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, इसके लिए कंट्रोल यूनिट इस एएलयू को कॉन्स्टेंटली सिग्नल भेजती है। कंट्रोल यूनिट क्या करती है? कंट्रोल यूनिट क्या है? सीपीयू का ही एक पार्ट है जो हर एक डिवाइस को बताती है कि तुमको क्या करने का है। तो सीपीयू का जो डिवाइस है कंट्रोल यूनिट, वो इस एएलयू को सिग्नल भेजता है और वो सिग्नल हम कलेक्टिवली बोलते हैं कि ये है फंक्शन कोड। ये फंक्शन कोड या ऑपरेशन कोड, ये ऑप कोड इंस्ट्रक्शन के ऑप कोड से अलग है। हाँ, ये फंक्शन कोड या ऑपरेशन कोड जो है वो एएलयू को बताया जाता है कि भैया ये दो इनपुट इस बार जो भेजे हैं इन पे एडिशन करो, इस बार मल्टीप्लिकेशन करो, इस बार एंड करो, इस बार एक्सॉर करो, इस बार ये करो, उस बार वो करो। तो ये जो फंक्शन कोड है ये कंट्रोल यूनिट जनरेट करती है एएलयू पे कि भैया इस बार जो दो इनपुट आए हैं इस पे एंड करने का है, इस पे और करने का है, इस बार ही ये करने का है। तो क्या सिर्फ एक बिट से काम चल जाएगा? नहीं, फंक्शन कोड में मल्टीपल बिट्स आती है। ऐसे अगर आप लाइन में क्रॉस करते हो ना डिजिटल सर्किट्स में, तो इसका मतलब ये कि it represents more than one bit. यहां पे भी आपके पास एक से ज्यादा बिट का इनपुट आना चाहिए। एक लाइन बट ऐसे क्रॉस लिखने का मतलब है एक से ज्यादा बिट को हम यहां रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक से ज्यादा लाइन है यहां पे। एक से ज्यादा लाइन क्यों होगी? क्योंकि दो बिट या एक, एक बिट के साथ ही दो ऑपरेशन परफॉर्म करवा सकते हो कि जीरो आया तो एंड करो, वन आया तो ऐड कर दो, बस। ज्यादा ऑपरेशन चाहिए तो ज्यादा अलग-अलग नंबर ऑफ लाइंस चाहिएगी। कहां से ये आता है? कंट्रोल यूनिट से। कहां से आता है ये? फ्रॉम कंट्रोल यूनिट, याद रखिएगा, ठीक है। इसका हम यूज करेंगे जब हम कंट्रोल यूनिट पढ़ेंगे और डेटा पाथ पढ़ेंगे कल, जो हाँ बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होगा वो, वो हम इसमें इसको देखेंगे आगे कि ये फंक्शन कोड कितनी बिट के हैं, कैसे काम करते हैं, एटसेट्रा।
चलिए, तो कल से हम स्टार्ट करेंगे डेटा पाथ और उसी के कंटिन्यूएशन में होगा कंट्रोल यूनिट और फिर अलग-अलग टाइप के कंट्रोल यूनिट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बच्चों को समझ में नहीं आता है कि डेटा पाथ क्या है और कैसे काम करता है। अगर कल मेरे साथ आपने एक क्लास अटेंड करी तो आपको डेटा पाथ और उसके सारे क्वेश्चन बनने लगेंगे फॉर श्योर, क्योंकि उसको समझने के लिए थोड़ा रिलैक्स्ड माइंड से और स्लो लर्निंग करनी पड़ेगी। फॉर श्योर आपको समझ में आएगा अगर आप कल का ये लेक्चर मेरे साथ अटेंड कर पाओगे तो। जितने लोगों को अच्छी लर्निंग की जरूरत है और वो चाहते हैं कि वो अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना है उन्हें, तो जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लो क्योंकि प्राइसेस इंक्रीज होने वाले हैं। जी हाँ, और यूजिंग दिस कोड वीदीप टेन आप अगर सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाएगा। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप लोग ट्वेंटी फोर मंथ्स का या तो प्लस सब्सक्रिप्शन लें, और अगर आपको ज्यादा पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन चाहिए तो ट्वेंटी फोर मंथ्स का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लें। सब्सक्रिप्शन आप ट्वेंटी फोर मंथ्स का लेंगे तो लंबे ड्यूरेशन तक आप अपने लेक्चर्स को एक्सेस कर पाएंगे। एक बार लर्न करने से सब कुछ याद नहीं रहता है, इन लेक्चर्स को आपको दोबारा सुनना पड़ सकता है, लेक्चर नोट्स को सही तरीके से एक्सेस करना पड़ सकता है, और टीचर से कनेक्टिविटी रखने के लिए आप अगर लंबे ड्यूरेशन का प्रिपरेशन प्लान रखेंगे तो सही रहेगा। आपके पास बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स हैं अनअकैडमी प्लस पे, आस्क डाउट है, वन ऑन वन मेंटरशिप है आइकॉनिक में, और भी बहुत अच्छी अच्छी बैचेस भी हैं। अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन आपको अगर लेना है तो आप लोग एक और काम कर सकते हैं और वो है ये, आप लोगों का टाइमिंग जो क्लास का है वो परमानेंटली शिफ्ट हो चुका है four P M. Morning nine thirty A M P Y Q series का टाइमिंग है और फोर पी एम आपका परमानेंटली इसी टाइम पे रहेगा coa का लेक्चर, याद रखिएगा, ठीक है। आप अनअकैडमी कॉम्बैट लिख सकते हैं ज्यादा डिस्काउंट पाने के लिए। कॉम्बैट एक आज स्कॉलरशिप टेस्ट है जो नेक्स्ट हम कंडक्ट करने वाले हैं ट्वेल्थ ऑफ सितंबर इलेवन ए एम को। कैसे इसको एक्सेस करोगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके और उसका लिंक मिल जाएगा, आराम से लिंक पे क्लिक करो, अनलॉक करो यूजिंग द कोड वीदीप टेन, फ्रीली टेस्ट लिखो। इस टेस्ट में अगर आपकी अच्छी रैंक आई तो आपको अप टू हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट मिल सकता है। और साथ ही साथ पीडीएफ अगर क्लास की चाहिए तो ये Unacademy GATE CS Telegram channel join कर लो ताकि आपको पीडीएफ भी मिल जाए, क्लास की अनाउंसमेंट मिल जाए हमारे चैनल पे होने वाले सारी चीजों के। और ये चैनल जिस पे आप हमारा लेक्चर देख रहे हो उसको सपोर्ट करो यार, कैसे कर सकते हो सपोर्ट, लाइक करो अगर अच्छा लगा तो, और शेयर करो सेशंस को, सब्सक्राइब कर लो चैनल को और टर्न ऑन कर लो notification. Thank you so much for listening this video either live और recorded. See you in the next session. Till then, have a great day and.